सोमनाथ और उसकी पत्नी उमा भगवान शिव के परम भक्त थे। सोमनाथ की कई पुश्तें पंडिताई का काम करती आ रही थी, जिसे आगे बढ़ाते हुए सोमनाथ भी घर घर जाकर पूजा पाठ के काम करवाता था। उमा को भी गांव में सभी लोग पंडिताइन कहकर बुलाते थे और कोई भी अच्छा काम करने से पहले उसकी सलाह जरूर लेते थे। अरे पंडिताइन, घर में हो कि नहीं? हाँ हाँ, मैं कहाँ जाऊंगी, आओ अंदर आ जाओ। अच्छा, तो पूजा में लगी हो। अरे बस करो, भोलेनाथ को घर बुलाकर ही रहोगी क्या? अरे कमला, ऐसे भाग्य हो जाएं तो जीवन सफल हो जाए। वो आज सोमवार है ना, तो मेरा और पंडित जी का व्रत है। ये लो भोले बाबा का प्रसाद। अच्छा अच्छा, लाओ। अच्छा पंडिताइन, वो मुझे ना मुन्ना का मुंडन करवाना है, जरा एक अच्छा सा दिन देखकर तो बताओ। हाँ हाँ, अभी लो, बस दो मिनट रुको। हम्म, परसों का दिन सही रहेगा। अरे इतनी जल्दी? नहीं नहीं, इसके बाद का कोई दिन देखो, मुझे दावत करनी है, इतनी जल्दी कैसे हो पाएगा सब? आ, इसके बाद तो अगले महीने की ही तिथि ठीक रहेगी। ओहो ना ना, अगले महीने तो देर हो जाएगी। कमला, तुम परेशान क्यों होती हो? मुन्ना का मुंडन परसों ही करवा लो, सारी तैयारियों में मैं तुम्हारी मदद कर दूंगी। सच पंडिताइन, तुमने तो सारी परेशानी ही हल कर दी, और वैसे भी तुम रहोगी तो सारे काम बिल्कुल सही तरीके से हो जाएंगे। और पंडित जी को भी बोल देना, मुंडन के बाद हवन उन्होंने ही करवाना है। ठीक है, मैं बोल दूंगी। अच्छा एक बात बताओ पंडिताइन, वो वैद्य जी के बारे में बताया था तुम्हें, गई थी वहां? हाँ गई तो थी, इलाज भी चलाया लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ। अच्छा, तो, तो, तो तुम तुम चिंता मत करो। वैसे पंडिताइन, मैं क्या कह रही थी, तुम क्यों परेशान होगी? छोटी सी तो दावत है, मैं मैं निपटा लूंगी सारे काम। और मुझे ना अब भी याद आया, वो मेरे जेठ जी, वो मेरे जेठ जी है ना, वो कह रहे थे कि इस बार हवन वही करेंगे, तो पंडित जी को भी परेशान होने की जरूरत नहीं है। अच्छा तो तो मैं अब चलती हूँ। इतना कहकर कमला वहां से चली जाती है। वो भले ही कुछ साफ साफ ना कह पाई हो, लेकिन उमा सब समझ गई थी। फिर उसी शाम सुनते हो जी, आज कमला आई थी, अपने मुन्ने का मुंडन करवा रही है।
अच्छा तो फिर कब जाना है?
नहीं, हमें नहीं जाना, पहले बुला रही थी फिर पलट गई।
अरे लेकिन क्यों?
पूछने लगी कि वैद्य जी के यहाँ से फ़ायदा हुआ या नहीं।
अच्छा तो जब उसने सुना कि हमें बच्चा नहीं हो रहा तो हमें अपने घर बुलाया ही नहीं।
उसकी गलती नहीं है जी, उसका मुन्ना पैदा होते ही बीमार पड़ गया था, बड़ी मुश्किल से ठीक हुआ। ऐसे में उसके मुंडन के वक्त हमें बुलाने में तो संकोच करेगी ही ना।
नहीं उमा, ये सब अंधविश्वास है। हमारी कोई औलाद नहीं है तो क्या हम सबके लिए अपशगुन हो गए हैं?
ये तो मुझे नहीं पता जी, लेकिन इतना ज़रूर जानती हूँ कि ज़रूर कोई ना कोई बड़ा पाप हुआ है मुझसे, जो शादी के दस सालों के बाद भी मुझ अभागन की गोद सुनी है। उमा की आँखों में आँसू थे और जब ये आँसू उसके बस से बाहर हो गए तो वो मुँह छिपाकर अंदर कमरे में चली गई। सोमनाथ के लिए भी ये तकलीफ़ काफ़ी बड़ी थी। एक तो संतानहीन होने का दुख और ऊपर से गाँव वाले भी अब सोमनाथ और उमा से किनारा करने लगे थे। लोगों ने धीरे धीरे सोमनाथ को पूजा पाठ के लिए बुलाना कम कर दिया, जिसकी वजह से सोमनाथ के लिए घर का खर्चा चलाना भी मुश्किल हो रहा था।
अरे राम किशोर जी, मैंने सुना बड़े बेटे का जनेऊ संस्कार करवा रहे हो, मुझे याद नहीं किया आपने। आ, आ, वो पंडित जी, दरअसल वो हरि प्रकाश जी से बात हो गई तो वही करवा रहे हैं। लेकिन राम किशोर जी, अब तक तो आपके घर के सारे काम मैं ही करवाता आया हूँ, फिर अब क्या हुआ? आ, आ, देखो पंडित जी, पूरा गाँव भले ही लाख लपेट करे, लेकिन मैं आपसे झूठ नहीं बोलूँगा। आपसे पूजा पाठ करवाने में आ, आप डर लगता है। संतान सुख ना मिलना एक श्राप है, श्राप। आ, मेरी मानो तो फ़िलहाल लग के अपने लिए पूजा पाठ करो।
संतान के सुख से वंचित सोमनाथ और उमा वैसे ही काफ़ी तकलीफ़ में थे। ऐसे में लोगों का इस तरह मुँह मोड़ लेना उनके लिए घाव पर नमक की तरह था। सोमनाथ उदास होकर घर लौट आया और भगवान शिव के सामने हाथ जोड़कर बैठ गया।
हे भोलेनाथ, क्या कमी रह गई मेरी भक्ति में जो इतना बड़ा दुख झेलना पड़ रहा है। बिना बच्चे की किलकारी के ये घर घर नहीं लगता। कमाई के नाम पर भी कुछ नहीं है, खाने पीने तक की परेशानी हो गई है। अब आप ही कुछ रास्ता दिखाइए शिव शंभू।
सोमनाथ भगवान शिव से प्रार्थना कर ही रहा था कि तभी घर का दरवाज़ा किसी ने खटखटाया। सोमनाथ ने जाकर देखा तो एक बूढ़े बाबा दरवाजे पर खाना लेकर खड़े थे।
प्रणाम जी, बताइए।
जीते रहो बेटा, मेरा नाम रामेश्वर है। मैं पास के गाँव हरिपुर से आया हूँ। मैंने मन्नत मांगी थी कि मेरा पोता हो जाएगा तो पूरे सौ पंडितों को खाना खिलाऊँगा। किसी ने तुम्हारे बारे में बताया तो चला आया। ये लो, ये खाना लाया हूँ आपके लिए। बहुत बहुत शुक्रिया बाबा। भोले बाबा आपकी हर इच्छा पूरी करें।
सोमनाथ को खाना देकर रामेश्वर वहाँ से चले जाते हैं। सोमनाथ और उमा खाने के लिए बैठने ही वाले थे कि तभी सोमनाथ ने उमा से कहा,
उमा, काश भोले भंडारी ने जैसे उन बाबा की इच्छा पूरी की, वैसे ही मेरी भी कर दें। मैं प्रण लेता हूँ कि अगर मेरी पिता बनने की इच्छा पूरी हो गई तो मैं आने वाली महाशिवरात्रि पर भगवान त्र्यंबकेश्वर के दर्शनों के लिए जाऊँगा और वहाँ जाकर सौ गरीबों को दान करूँगा।
कहाँ से करोगे? फ़िलहाल तो हमारी हालत दान लेने की है, देने की नहीं। आज तो इस खाने से काम चल जाएगा, लेकिन आगे के लिए कुछ तो सोचना होगा जी।
हाँ उमा, मैं सोच रहा हूँ कि घर के पीछे जो थोड़ी सी ज़मीन है अपने पास, जमींदार जी से थोड़े पैसे उधार लेकर उस पर खेती शुरू करता हूँ।
हम्म ठीक है जी, मैं भी आपकी मदद करूँगी। सोमनाथ और उमा के पास और कोई रास्ता नहीं था। गाँव के जमींदार से पैसे कर्ज पर लेकर सोमनाथ ने खेती करना शुरू कर दिया, जिससे धीरे धीरे खाने का जुगाड़ होने लगा। उमा भी सारा दिन सोमनाथ की खेत में मदद करने लगी, लेकिन एक दिन अचानक खेत में काम करते हुए उमा चक्कर खाकर गिर पड़ी। सोमनाथ फ़ौरन उसे घर ले गया और फिर,
अम्मा अम्मा, उमा ठीक तो है ना? क्या हुआ उसे?
अरे सोमू बेटा, अब खुश हो जा, भोले बाबा की कृपा बरसी है, उमा माँ बनने वाली है। बूढ़ी अम्मा के शब्द जैसे सोमनाथ के लिए अमृत की तरह बरस रहे थे। उसने सबसे पहले जाकर भोले बाबा के सामने सिर झुकाया और फिर उमा के पास जाकर बोला,
उमा, मैं बहुत खुश हूँ। अब कोई दुख नहीं, कोई परेशानी नहीं। आखिर भोले भंडारी ने अपने इस भक्त की पुकार सुन ही ली।
जी जी, मैं भी बहुत खुश हूँ, लेकिन इस खुशी में हमें अपनी मन्नत के बारे में नहीं भूलना है। याद है ना, इस महाशिवरात्रि पर आपको भगवान त्रयंबकेश्वर के दर्शनों के लिए जाना है और वहाँ जाकर
मुझे सब याद है उमा, मैं अपनी मन्नत पूरी करूँगा, ज़रूर करूँगा।
महाशिवरात्रि आने में कुछ ही दिन बचे थे। सोमनाथ जी जान से खेती में लग गया। गाँव के एकाध घर से पूजा पाठ करवाने के लिए भी अब उसे बुलाया जाने लगा। लेकिन फिर भी वो सही समय तक इतने पैसों का इंतज़ाम नहीं कर पाया कि अपनी मन्नत पूरी कर सके। खेती के लिए उसने पहले से ही कर्ज ले रखा था जिसे अभी चुकाना बाकी था। इसलिए वो अपनी मन्नत के लिए और कर्ज भी नहीं ले सकता था। सोमनाथ को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि इतनी जल्दी वो अपनी मन्नत कैसे पूरी करेगा। महाशिवरात्रि से ठीक एक दिन पहले वो गाँव के ही शिव मंदिर में गया और हाथ जोड़कर भगवान शिव से बोला,
आपकी लीला अपरंपार है भोले भंडारी। शायद मैं ही आपकी भक्ति ठीक से नहीं कर पाया। मैं अपना प्रण पूरा करना चाहता हूँ। मेरी मदद कीजिए प्रभु, मदद कीजिए मेरी।
सोमनाथ भगवान शिव की प्रतिमा के सामने फूट फूट कर रोने लगता है। तभी उसे अपने कंधे पर किसी का हाथ महसूस होता है। सोमनाथ पलट कर देखता है तो सामने रामेश्वर, यानी वही बूढ़े बाबा खड़े थे, जो उस दिन सोमनाथ के घर खाना लेकर आए थे।
बेटा, तुम यहाँ बड़े सही वक्त पर मिले हो। सुनो, मुझे तुम्हारी मदद की ज़रूरत है। अब जी जी बताइए, मैं क्या कर सकता हूँ? बेटा, इस महाशिवरात्रि पर मेरी भगवान त्र्यंबकेश्वर के दर्शनों की बड़ी अभिलाषा है। अब मेरे बेटे को अपने काम से ही फुर्सत नहीं। वो शहर में काम करता है ना, और अकेले जाने की मेरी हिम्मत नहीं हो रही। तो क्या तुम मुझे ले चलोगे? तुम्हारा आने जाने और खाने पीने का खर्चा मेरा, और मैं तुम्हें इसके अलावा भी कुछ पैसे दे दूँगा। बाबा, आप साक्षात देवता स्वरूप बनकर आए हैं। मैं चलूँगा आपके साथ, बिल्कुल चलूँगा।
सोमनाथ अब बहुत खुश था। वो महाशिवरात्रि से एक दिन पहले ही रामेश्वर के साथ भगवान त्र्यंबकेश्वर की यात्रा के लिए निकल पड़ा। वहाँ पहुंचकर महाशिवरात्रि के दिन उसने पूरे विधि विधान से भगवान शिव के त्र्यंबकेश्वर स्वरूप की पूजा की और फिर रामेश्वर से मिले पैसों से पूरे सौ गरीबों को दान करके अपना प्रण पूरा कर लिया। फिर गाँव वापस आने के बाद।
बाबा, आप नहीं जानते आपने मेरी कितनी बड़ी मदद की है। चलिए मेरे साथ मेरे घर चलिए, मैं आपका सत्कार करना चाहता हूँ।
नहीं बेटा, अभी तो घर जाऊँगा। खुश रहो।
रामेश्वर सोमनाथ को उसके घर छोड़ने के बाद अपने घर की तरफ़ चले जाते हैं। सोमनाथ को अब सारा गाँव पहले की तरह पूजा पाठ के लिए बुलाने लगा। साथ ही खेती भी बहुत अच्छी हो रही थी। सोमनाथ ने कुछ ही महीनों में अपना सारा कर्ज चुका दिया और फिर सही समय पर उमा ने एक प्यारे से बेटे को जन्म दिया।
वाह उमा, देखो क्या तेज है इसके चेहरे पर।
होगा क्यों नहीं? भोले बाबा का वरदान जो है। सोमनाथ ने पिता बनने की खुशी में पूरे गाँव में मिठाइयाँ बांटी और फिर एक मिठाई का डिब्बा लेकर पास वाले गाँव हरिपुर जा पहुँचा।
अरे भाई जरा सुनो, ये रामेश्वर जी का घर कहाँ है? आ, वो जिनका बेटा शहर में काम करता है। क्या कहा? रामेश्वर? <laughs> भाई यहाँ तो इस नाम का कोई भी नहीं रहता। क्या कह रहे हो? आ, मुझे तो इसी गाँव के बारे में बताया था उन्होंने। आ, वो वो वो, वो काफ़ी बड़े आदमी हैं और इसी गाँव में रहते हैं। देखो भाई, मैं इस गाँव में हर किसी को जानता हूँ, लेकिन किसी रामेश्वर को नहीं। फिर भी तुम्हें तसल्ली नहीं है तो जाकर खुद ढूंढ लो।
सोमनाथ पूरे गाँव में हर घर में जाकर पूछता है, लेकिन उस ग्रामीण की बात सही थी। पूरे हरिपुर में रामेश्वर नाम का कोई भी इंसान मौजूद ही नहीं था। गाँव भर में घूमने के बाद सोमनाथ को जैसे ही एक शिव मंदिर दिखाई दिया तो वहाँ पहुंचकर उसे सब कुछ समझ आ गया। रामेश्वर कोई और नहीं, बल्कि खुद भोले बाबा ही थे, जो अपने भक्त का साथ देने आए थे। बाबा, रुको, आज फिर आप अपने खाने का डिब्बा भूले जा रहे हो।
अरे मेरी लाडो बिटिया, तू मुझे कभी भूलने देती है क्या कोई चीज़? <laughs>
इसके साथ ही हरिशंकर ने प्यार से अपनी सात साल की बेटी प्रिया के सिर पर हाथ रखा और वहाँ से चले गए। ये कहानी हरिशंकर त्रिपाठी की ही है, जो बनारस में रहते थे। हरिशंकर वहाँ एक शिव मंदिर के मुख्य पुजारी थे। हरिशंकर के घर में उनकी पत्नी गौरी और उनकी सात साल की बेटी प्रिया थी। गौरी और हरिशंकर भगवान शिव के भक्त थे और उनकी देखा देखी प्रिया भी भोले बाबा की खूब पूजा करती थी। हरिशंकर रोज सुबह मंदिर जाते और शाम तक ही घर वापस आ पाते। मंदिर की मान्यता ऐसी थी कि लोग दूर दूर से भोले बाबा के दर्शनों के लिए आते थे। हर रोज की तरह उस दिन भी हरिशंकर अपने घर से सीधे शिव मंदिर पहुँचे तो इलेक्ट्रीशियन शंभुनाथ वहाँ पहले से मौजूद था। उसने हरिशंकर को देखा और बोला,
अरे पुजारी जी, आ गए आप। <laughs> अब वो जैसा आपने कहा था, मंदिर की खराब लाइट मैंने ठीक करवा दी है। और हाँ आ, मंदिर के सारे पंखे भी अब बढ़िया चल रहे हैं। अरे वाह, बहुत अच्छे शंभुनाथ, ये काम अच्छा हो गया। इस बार तो गजब की गर्मी पड़ रही है और भक्त महादेव के दर्शनों के लिए धूप में सारा सारा दिन लंबी लंबी लाइनों में लगे रहते हैं। अब कम से कम मंदिर के अंदर आने के बाद तो उन्हें ठंडी हवा मिलेगी। भोले बाबा सबका भला करें। ओम नमः शिवाय।
हरिशंकर मंदिर के मुख्य पुजारी तो थे ही, साथ ही वो स्वभाव के बहुत अच्छे व्यक्ति थे। हर किसी के बारे में सोचते और पूरे मन से भोले बाबा की भक्ति करते। वो भक्तों से मिले दान से ही महीने के आखिर में पूरे मंदिर के स्टाफ को तनख्वाह बांटते और अपने लिए तो केवल उतना ही पैसा निकाल पाते थे जिससे उनका घर चल जाए। शंभुनाथ और मंदिर में काम करने वाले बाकी लोग हरिशंकर की बहुत इज़्ज़त करते थे। हरिशंकर की पत्नी गौरी भी कभी किसी बात को लेकर हरिशंकर से शिकायत नहीं करती थी। दिन भर मंदिर में श्रद्धालुओं का आना लगा रहता और आखिर में मंदिर के पट बंद करते वक्त हरिशंकर भोले से प्रार्थना करते कि वो सबकी मनोकामनाएँ पूर्ण करें। ऐसे ही एक दिन।
अब पुजारी जी क्या करें? मंदिर के पट बंद करने का वक्त हो गया है, मगर दर्शनों के लिए अभी भी कम से कम पच्चीस लोग लाइन में लगे हुए हैं। क्या करना चाहिए? अरे शंभुनाथ, भोले बाबा के दर्शनों के लिए न जाने कितनी दूर दूर से लोग आए होंगे रे। बीस पच्चीस आदमी ही तो हैं, थोड़ा रुक जाएँगे। पहले सभी को चैन से दर्शन कर लेने दो। भोले सबका भला करें। मुझे पता था आप हर बार यही कहते हैं।
शंभुनाथ हंसा और बाकी कामों में लग गया। दर्शनों के लिए लाइन में सबसे आखिर में एक बुज़ुर्ग खड़े थे। उनका नाम था भगवती प्रसाद। हरिशंकर ने उन्हें भी अच्छे से दर्शन करवाए और उनसे कहा,
भोले आपका भला करें श्रीमान। पुजारी जी नमस्ते। जय भोले। श्रीमान, भोले आपकी सभी इच्छा पूरी करें। पुजारी जी, मैं जब भी यहाँ आता हूँ, हमेशा देखता हूँ कि आप सभी को बहुत प्यार से भोले बाबा के दर्शन करवाते हैं। सबकी मनोकामनाओं को पूर्ण करवाने के लिए भोले बाबा से प्रार्थना करते हैं। लेकिन क्या कभी किसी भक्त ने आपसे आपकी मनोकामना पूछी है? <laughs> अरे श्रीमान, मेरी कोई इच्छा नहीं है। मुझे तो महादेव के चरणों में जगह मिली हुई है, और क्या चाहिए? बाकी कभी किसी ने पूछा भी नहीं। <laughs> चलिए पंडित जी, आज मैं आपसे पूछता हूँ, बताइए, आपकी कोई तो इच्छा होगी?
श्रीमान, मेरे जीवन की तो एक ही इच्छा है कि मैं एक बार केदारनाथ जाकर महादेव के उस अद्वितीय रूप के दर्शन करूँ, अपनी पत्नी और अपनी बिटिया के साथ। भोले सबका भला करें।
भगवती प्रसाद और हरिशंकर दोनों ज़ोर से हंसने लगते हैं। भगवती प्रसाद बहुत पैसे वाले आदमी थे और अक्सर महादेव के दर्शनों के लिए उसी मंदिर में आते थे। कुछ दिन बाद जब वो फिर से मंदिर गए तो उन्होंने हरिशंकर से पूछा।
पंडित जी, अगर आपकी केदारनाथ जाने की इतनी ही इच्छा है तो आप जाते क्यों नहीं? क्या समस्या है? <laughs> जाने की तो बड़ी इच्छा है श्रीमान, लेकिन क्या करूँ? खर्चा पानी नहीं हो पाता है उतना। भक्तगण जो दान करते हैं, उसी से मंदिर की देखरेख करनी होती है और अपना घर भी चलाना होता है।
भगवती प्रसाद सारी बात समझ चुके थे। वो पूजा अर्चना के बाद वापस घर गए और फिर दो दिन बाद उन्होंने अपने नौकर हरीश को बुलाया और कहा,
हरीश, अरे हरीश, अरे एक काम करो बेटा, आओ। जी मालिक बताइए। वो जो घाट वाला शिव मंदिर है ना, वहाँ के पुजारी हैं हरिशंकर त्रिपाठी जी। उनके घर का पता करो और ये लिफाफा उन्हें दे देना। लेकिन एक बात का ख्याल रखना, उनके सामने मेरा नाम मत लेना। और अगर कहें कि इसमें क्या है और किसने भिजवाया है तो बस इतना कह देना कि आपको बाबा केदार ने बुलाया है।
हरीश को जो लिफाफा भगवती प्रसाद ने दिया था उसमें कुछ पैसे थे और उस बस की तीन टिकट थी जो हर महीने भक्तों को केदारनाथ ले जाती थी। हरिशंकर उस बस की तीन टिकटों को खरीदने लायक पैसे कभी जुटा ही नहीं पाए। लोगों से पूछते हुए हरीश जल्दी ही हरिशंकर के घर पहुँचा और उनसे बोला,
आ, राम राम पंडित जी। जय भोले। आप कौन? मैंने आपको पहचाना नहीं। पंडित जी मैं कौन हूँ ये ज़रूरी नहीं है। आपके लिए ये लिफाफा भेजा है किसी ने। हैं? लिफाफा? किसने भेजा है? अब क्या है इसमें भाई? पंडित जी वो मुझे नहीं मालूम, लेकिन जिसने ये लिफाफा भिजवाया है ना, उन्होंने कहलवाया है कि बाबा केदार ने आपको बुलाया है।
हरिशंकर हरीश की बात समझ नहीं पाते और लिफाफे को हरीश से लेकर गौर से देखने लगते हैं। तब तक हरीश वहाँ से चला जाता है और हरिशंकर उसे आवाज़ लगाते रह जाते हैं। हरिशंकर घर के अंदर आकर लिफाफे को खोलते हैं तो उनकी आँखों में खुशी के आँसू आ जाते हैं और वो उस लिफाफे को भोले बाबा की कृपा मानकर अपनी पत्नी गौरी से कहते हैं।
गौरी, ओ गौरी, अरे अरे देखो तो मेरा सपना पूरा होने वाला है भगवान। भोले बाबा ने अपने दरबार में बुलाया है। मेरे महादेव ने मुझे केदारनाथ बुलाया है।
हरिशंकर गौरी को लिफाफे के बारे में बताते हैं। गौरी भी बहुत खुश हो जाती है। इसके बाद हरिशंकर और गौरी अपनी बेटी प्रिया के साथ केदारनाथ यात्रा के लिए चल पड़ते हैं। केदारनाथ पहुंचकर हरिशंकर की खुशी का ठिकाना नहीं था। पूरा परिवार केदारनाथ धाम पहुंचकर पूरे विधान से महादेव की पूजा अर्चना करते हैं। फिर बाहर आकर मंदिर के दूर एक जगह पर बैठ जाते हैं। हरिशंकर लगातार मंदिर को निहार रहे थे। तभी गौरी ने उनसे पूछा, क्या हुआ जी? अभी तो हम मंदिर से ही आए हैं। अब आप क्या देख रहे हैं?
गौरी, मुझे विश्वास नहीं हो रहा कि मैं बाबा केदार के पास हूँ। कहीं ये कहीं ये कोई सपना तो नहीं?
नहीं जी, ये सपना नहीं सच है। आपने सच्ची श्रद्धा से भोले बाबा की भक्ति की है तो उन्हें आपकी ये मुराद तो पूरी करनी ही थी ना? हरिशंकर और गौरी आपस में बातें कर ही रहे थे कि अचानक वहां का मौसम बिगड़ने लगा। तेज हवाएं चलने लगी और देखते ही देखते तेज बारिश भी शुरू हो गई। हरिशंकर और गौरी जल्दी से प्रिया को साथ लेकर सुरक्षित जगह ढूंढने लगते हैं। वो वापस मंदिर की तरफ दौड़ते हैं। वो कुछ ही दूर पहुंचे थे कि तभी बहुत जोर से एक धमाके की आवाज आई। दरअसल ये आवाज बादल फटने की थी। हरिशंकर ने देखा कि मंदिर के पीछे से पानी का सैलाब उनकी तरफ बढ़ रहा है। उन्हें समझने में देर नहीं लगी कि उनका सामना किसी त्रासदी से होने वाला है। हरीश अपने बीवी बच्चों को पानी की विपरीत दिशा में लेकर भागे, मगर पानी उन तक चंद सेकंडों में ही पहुंच गया। तीनों पानी के उस सैलाब में बहने लगे।
गौरी, प्रिया, मेरा हाथ मत छोड़ना, मैं तुम दोनों को कुछ नहीं होने दूंगा।
बाबा, <laughs> हम मरने वाले हैं क्या?
नहीं बिटिया, नहीं, भोले बाबा हमारे साथ हैं, कुछ नहीं होगा।
तीनों एक दूसरे का हाथ पकड़े हुए पानी में बहे जा रहे थे। गौरी प्रिया का हाथ तो थामे रही, लेकिन कुछ देर बाद उसका हाथ हरिशंकर से छूट गया। हरिशंकर ने बहुत कोशिश की, मगर वो उन दोनों तक नहीं पहुंच पाए। तभी उन्होंने देखा कि एक बड़ा सा पेड़ उनकी तरफ बहकर आ रहा है। हरिशंकर गौरी की तरफ देखकर चिल्लाए।
गौरी, मैं इस पेड़ को रोकने की कोशिश करता हूं, तुम उस मकान की छत पर जाने की कोशिश करो।
गौरी प्रिया को लेकर उस मकान की तरफ तैरने लगी जो थोड़ी ऊंचाई पर था, मगर वो बार बार पलटकर हरिशंकर को भी देख रही थी। काफी देर तक पेड़ को रोके रखने के बाद हरिशंकर की पकड़ ढीली पड़ गई और उस पेड़ के साथ वो भी बह गए। प्रिया और गौरी सिवाय बिलखने के कुछ नहीं कर पाए। वे दोनों कई घंटों तक उस मकान पर फंसे रहे। फिर वायुसेना के हेलीकॉप्टर ने उन दोनों को बचा लिया और उनसे हरिशंकर के बारे में जानकारी ली। हरिशंकर को ढूंढने की कोशिश की गई, लेकिन उनकी कोई खबर नहीं लगी। प्रिया और गौरी बनारस अपने घर वापस आ गए। वो हरिशंकर का इंतजार करने लगे। देखते ही देखते दो साल गुजर गए।
उधर उस त्रासदी को झेलने के बाद एक बार केदारनाथ धाम को फिर से भक्तों के लिए खोल दिया गया। लोग फिर से उसी श्रद्धा के साथ बाबा केदार के दर्शनों के लिए आ रहे थे। तभी मंदिर के बाहर एक न्यूज़ रिपोर्टर अपनी रिपोर्ट में बताता है।
इस वक्त हम खड़े हैं केदारनाथ मंदिर के द्वार पर। हज़ारों श्रद्धालु दूर दूर से भोले बाबा के दर्शनों के लिए आ रहे हैं। साथ ही चमत्कारी बाबा को देखने भी। कौन है ये चमत्कारी बाबा? आज हम आपको उनसे मिलवाएँगे, जो पिछले एक साल से मंदिर की सीढ़ियों पर ही ध्यान लगाए बैठे हैं। वो एक टक मंदिर की तरफ़ देखते रहते हैं। दिन हो चाहे रात, धूप हो चाहे बर्फबारी, वो यहाँ से एक पल के लिए नहीं हटे। यहाँ आने वाले भक्त भोले बाबा के दर्शनों के बाद इनका आशीर्वाद लेना नहीं भूलते।
वो चमत्कारी बाबा कोई और नहीं बल्कि हरिशंकर ही थे, जो उस त्रासदी से तो बच गए थे, पर अपनी यादाश्त खो चुके थे। उन्हें याद थे तो बस महादेव। वो मंदिर के बाहर बैठकर बस उनकी आराधना में ही लीन थे, लेकिन उनकी परीक्षा अब खत्म होने वाली थी। उस न्यूज़ रिपोर्टर की लाइव रिपोर्टिंग वहाँ से कई सौ किलोमीटर दूर बनारस में भगवती प्रसाद अपनी टीवी पर देख रहे थे। जैसे ही उन्होंने हरिशंकर को देखा तो चिल्ला उठे।
हे भोले, ये तो हमारे पंडित जी हैं। इसका मतलब हरिशंकर त्रिपाठी ज़िंदा है। हरीश, ओ हरीश, जल्दी गाड़ी निकालो।
भगवती प्रसाद सीधे घाट वाले मंदिर पहुँचे। उन्होंने देखा कि गौरी मंदिर के आँगन में झाड़ू लगा रही थी और प्रिया शिवलिंग के सामने आँखों में आँसू लिए हाथ जोड़े बैठी थी। भगवती प्रसाद ने दंडवत होकर भोले बाबा को प्रणाम किया और फिर प्रिया के सिर पर हाथ रखकर बोले,
बिटिया, आँसू पोछ, हमें केदारनाथ जाना है, तेरे बाबा को लेने।
प्रिया और गौरी ये सुनकर चौंक जाते हैं। भगवती प्रसाद उन्हें सारी बात बताते हैं और फिर उन्हें लेकर खुद केदारनाथ जाते हैं। वहाँ हरिशंकर को पाकर गौरी और प्रिया बहुत खुश होते हैं। शुरू में हरिशंकर उन्हें नहीं पहचानते तो गौरी और प्रिया वहीं उनके साथ रहकर उनकी सेवा करते हैं और उन्हें सब कुछ याद दिलाने की कोशिश करते हैं। भगवती प्रसाद भी इसमें उनकी मदद करते हैं और किसी तरह हरिशंकर को समझाकर वापस बनारस ले आते हैं। फिर भगवती प्रसाद अच्छे डॉक्टर से हरिशंकर का इलाज करवाते हैं और फिर कुछ ही दिनों बाद हरिशंकर को सब कुछ याद आ जाता है। वो गौरी और प्रिया से गले मिलकर कहते हैं।
भोले सबका भला करें।
Please subscribe this channel.